हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel target teacher exam study पे। दोस्तों आज इस वीडियो में बात करेंगे सुपर टेट 2020 Jeevan Kaushal की एक महत्वपूर्ण टॉपिक है दंड, तो जिसका लेक्चर नंबर दो है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, तो दोस्तों आप चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो को नोट, नोटिफिकेशन आपको शीघ्र ही मिल सके। साथ ही दोस्तों वीडियो शुरू से अंत तक देखिएगा, आपके लिए इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों दंड किसे कहते हैं कि दंड एक कार्य, कहने का मतलब दोस्तों ये होता है कि एक कार्य को सुधारात्मक प्रक्रिया को पूरा करने के लिए दंड दिया जाता है। तो दंड की एक डिफिनीशन है जिसको कहा है, थॉमसन ने कहा है, दंड एक साधन है जिसके द्वारा अनिवार्य जिसके द्वारा अवांछनीय कार्य को दुखद साहचर्य स्थापित करके दूर किया जाता है। तो दोस्तों इम्पोर्टेंट इनकी डिफिनीशन है। नेक्स्ट अब बात करेंगे दोस्तों दंड के सिद्धांत क्या हैं। दंड के मुख्यतः चार सिद्धांत हैं। नंबर एक है सुधारात्मक। दोस्तों दंड सुधारात्मक कार्य के लिए दिया जाता है। दूसरा है परिणाम बोधक, संभावित परिणाम का डर दूर करने के लिए दिया जाता है। तीसरा है प्रतिरोधात्मक या इसे निषेधात्मक भी कहते हैं, इसको मतलब रोकने के लिए। चौथा है प्रतिशोधात्मक, बदले की भावना से दंड दोस्तों हमें नहीं देना चाहिए। तो दोस्तों दंड के ये चार सिद्धांत हैं। अब बात करेंगे दंड के प्रकार। दंड कितने प्रकार का होता है? तो नंबर एक होता है दोस्तों आर्थिक दंड। आर्थिक दंड जिसमें दोस्तों क्या होता है, विलंब शुल्क। विलंब शुल्क जैसे कहने का मतलब दोस्तों जब बच्चा किसी क्लास में देर में से पहुंचता है तो उस पर दो रुपये पाँच रुपये जो आर्थिक दंड दिया जाता है, तो इसे आर्थिक दंड कहते हैं। दोस्तों इसका मकसद ये नहीं होता कि विद्यार्थी की उसका विद्यालय की इनकम हो, बल्कि विद्यार्थी को उसके उसका विलंब शुल्क लगा के विद्यार्थी को नियमित करना दंड का प्रमुख यहाँ पे उद्देश्य होता है। दूसरा है दोस्तों सामाजिक दंड। सामाजिक दंड में होता है कक्षा से बाहर निकालना या कोने में बैठाना। तो दोस्तों कक्षा में से बाहर निकालना या कोने में बैठाना, जिससे समाज सामान्य समूह से बच्चों सामाजिक दंड दिया जाता है। तीसरा है दोस्तों शारीरिक दंड। शारीरिक दंड में मुर्गा बनाना या बेंत मारना। दोस्तों अब सरकार ने ऐसा नहीं है, ये निषिद्ध है। दोस्तों हमें बच्चों मुर्गा बनाना या बेंत मारना कानूनन अपराध है। चौथा है मानसिक दंड, एक ही सवाल को सौ बार लगाना या दस बार लगाना, जिससे बच्चे के क्या होता है, मस्तिष्क पे बोझ पड़ता है। पांचवा है मनोवैज्ञानिक दंड, जिसमें एक अंक काट लेना। तो दोस्तों इसमें अध्यापक आ, क्या होता है, जब बच्चे बहुत उसको परेशान करते हैं या उनकी बातों का अवहेलना करते हैं तो उसमें अंक काट लेते हैं, तो इसे मनोवैज्ञानिक दंड कहते हैं। दोस्तों अब बात करेंगे दंड के समय ध्यान देने योग्य बातें। दंड देते समय ध्यान देने योग्य बातें क्या-क्या होती हैं। नंबर एक बात करेंगे दंड अपराध के अनुरूप हो। दंड कहने का मतलब दोस्तों जैसा विद्यार्थी दंड करे, चोरी करे या अपराध करे, कहने मतलब उसको उसी प्रकार से दंड देना चाहिए, ना कि दोस्तों कहने का मतलब एक पेन चोरी के बदले उसको बहुत बड़ा दंड दिया जाए, जिससे कहने मतलब उसको ऐसा अपराध ना दें जो उसके लायक ना हो। दूसरा है शारीरिक दंड ना दें। दोस्तों दंड शारीरिक ना दें, शारीरिक दंड नहीं देना चाहिए। तीसरा है एक गलती के लिए एक बार दंड देना चाहिए। कहने का मतलब दोस्तों ये नहीं होता है कि एक पेंसिल चोरी होने पर विद्यार्थी को पूरा अध्यापक गण उसकी पिटाई लगाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए। चौथा है दंड देते समय गंभीर मुद्रा। तो दोस्तों दंड देते समय विद्यार्थी में गंभीर गंभीर मुद्रा का शाब्दिक अर्थ है कि दंड देते समय ये ना हो कि बच्चे को दंड भी एक तरफ दे रहे हैं और दूसरी तरफ हंस भी रहे हैं, तो बच्चा ये नहीं समझ पाता है कि दंड बच्चे गुरुजी हमें मार रहे हैं या मेरे साथ दुलार कर रहे हैं या, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। पांचवा है दंड सामूहिक ना दें। तो दोस्तों क्या होता है कि क्लास में एक बच्चे ने शैतानी की और आप पूरी क्लास को दंड दे रहे हैं, तो ऐसा भी उचित नहीं होता है। तो दंड सामूहिक रूप से ना देना, नहीं देना चाहिए। छठा है दंड बदले की भावना से ना दें। तो दोस्तों इसमें दंड में ईर्ष्या दोष नहीं होना चाहिए, जबकि बच्चे क्लास में सामूहिक रूप से कहने मतलब दंड सभी को समान रूप से दिया जाए, किसी को बदले की भावना से या किसी को उसके मतलब ईर्ष्या दोष अपनी लड़ाई अब ये ऐसी कुछ भावना नहीं रखना चाहिए। सातवां है दंड में पक्षपात ना करें, दंड समान रूप से बराबर होना चाहिए। अब बात करेंगे दंड से लाभ क्या होता है। तो दोस्तों दंड से लाभ होते हैं, निम्नलिखित लाभ होते हैं। अवांछनीय व्यवहार पर रोक लगती है। दूसरा है अन्य विद्यार्थियों के लिए उदाहरण बन जाता है। दोस्तों कहने का मतलब दंड क्लास में एक विद्यार्थी को दिया जाता है तो उसको देखकर सारे विद्यार्थी सचेत हो जाते हैं या सब सोचते हैं कि हम अगर ऐसा कार्य करेंगे तो हमें भी ऐसा दंड मिलेगा। तो इससे विद्यार्थी के लिए एक उदाहरण प्रस्तुत होता है। तीसरा है कक्षा में अनुशासन का विकास। इसमें दंड में क्या होता है, कक्षा में अनुशासन का विकास होता है। तो दोस्तों अब बात करेंगे दंड से क्या हानियाँ हैं। तो दोस्तों नंबर एक है दंड से दुश्मनी। इसमें क्या होता है, दंड में दंड से एक प्रकार दुश्मनी नहीं रखनी चाहिए या दुश्मनी का भाव उसके इससे दंड से उत्पन्न होता है। दूसरा है दंड के बाद भी अपराध ना रुकना। दोस्तों कहने का मतलब एक विद्यार्थी को आप अगर बार बार दंड दे रहे हैं तो दंड का आदी हो जाता है, तो हमें एक हद से ज़्यादा दंड भी नहीं देना चाहिए। तीसरा है दंड में बदले की भावना। तो दोस्तों दंड में बदले की भावना हो हो जाती है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। अब बात करेंगे दोस्तों महत्वपूर्ण बिंदु। सबसे बड़ा पुरस्कार क्या है? प्रशंसा है। पिछले वीडियो में हमने आपको जब पुरस्कार पढ़ाया था तो वहाँ पे बताया था। तो दोस्तों ये पेपर में पूछा जा चुका है कि सबसे बड़ा पुरस्कार क्या होता है, बहुत सारे ऑप्शन होंगे। तो यहाँ पे प्रशंसा सही होता है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट फर्स्ट पॉइंट है। दूसरा है दंड खुद किसी प्रकार का पुनर्बलन नहीं है। और तीसरा है बल्कि अवांछनीय व्यवहार का नकारात्मक पुनर्बलन है। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो आप सभी को कैसा लगा दोस्तों कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।